Hi guys welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं core mining के बारे में और core mining को लेके बहुत सारे लिटरली बहुत सारे GOOD NEWS आ चुकी है आप सभी के लिए। अभी के टाइम में हम बात करने जा रहे हैं इसके एयर ड्रॉप को लेके और इसके मैनेट लॉन्चिंग को लेके और उसके साथ साथ सर्टिक के अंदर अभी के टाइम में टॉप टेन के अंदर आ चुका है, कौन से नंबर की लिस्ट पे है और कितना बेनिफिट मिलने वाला है आप सभी को, सारे के सारी चीज़ें आज की वीडियो के अंदर आप सभी को पता लगने वाली है। और सो गाइज आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर ले। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ एंड चलते हैं फर्स्ट अपडेट की तरफ। जो गाइस हमारा फर्स्ट अपडेट है वो सर्टिक की तरफ से है, जो कि वेरीफाइड अकाउंट है। मेरे को चेक कराया था आपको यहाँ पे। यहाँ पे सर्टिक सिक्योरिटी लीडर बोर्ड आ चुका है, जिसमें कि प्रॉपरली एक प्रॉपर डिटेल्स होती है किस तरीके से कोई कॉइन या किस तरीके से क्रिप्टो करेंसी रैंक कर रही होती है। तो यहाँ पे top ten watch list interfaces है प्रोजेक्ट, मतलब कि मैक्सिमम टाइम पे किसको ज़्यादा लोगों ने वॉच किया है। तो यहाँ पे कुछ रैंकिंग निकली है जिसमें फर्स्ट नंबर पे है एप्टॉस, सॉरी फर्स्ट नंबर पे है न्यू साइफर करके है, सेकंड पे है एप्टॉस, थर्ड नंबर पे है आप सभी का फेवरेट कॉर्ड आयो, यहाँ पे आप देख सकते हो। और उसके साथ बाकी सब क्रिप्टो करेंसीज यहाँ पे वॉच लिस्ट में है। इसका मतलब सिंपली ये होता है कि किस क्रिप्टो करेंसी को मैक्सिमम लोगों ने वॉच किया है, वो भी एक टाइम ड्यूरेशन के अंदर, तो उसके बिहाफ पे इस पे लिस्टिंग होती है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी क्रिप्टो करेंसी की वैल्यू बढ़ाने के लिए, किसी भी क्रिप्टो करेंसी की ग्रोथ को लेके। तो यहाँ पे सर्टिफाइड है जो कि सर्टिक की तरफ से आ चुका है। ये GOOD NEWS आप सभी के लिए। ओके गाइज, एंड चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। गाइज यहाँ पे एक अपडेट आ चुका है, if today mainnet और Core DAO goes live what will you do your available coal balance. तो बेसिकली यहाँ पे बताया जा रहा है क्या करोगे। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने अपने हिसाब से चीज़ों को परसेंटेज किया है, जिसमें कि फर्स्ट पे है ट्रेड करेंगे तीस परसेंट और डेलीगेट करेंगे फोर्टी फाइव परसेंट और होल्ड भी करेंगे कुछ ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास लोग। And guys B S C news से ऑफिशियल वेरीफाइड मैं चेकआउट कराता हूँ, सिक्स नाइन्टी फाइव के फॉलोअर्स हैं। और यहाँ पे बताया जा रहा है Satoshi app continues to onboard more projects for its million of members ahead of its airdrop and mainnet launch. So basically इसके एयर ड्रॉप और मैनेट लॉन्चिंग की बात की जा रही है और इसके साथ यहाँ पे प्रॉपर डिटेल्स हैं। मैं एक बार आपको बताता हूँ क्या-क्या चीज़ें हैं। तो अभी जो ये हफ्ता होने वाला है इसी के अंदर आपको मैक्सिमम चीज़ें देखने को मिलेंगी एज आ कोर और सतोशी के अंदर। और अभी के टाइम आप देखते हो सतोशी ने भी ट्विटर पे दो से तीन दिन पहले ही ट्रेंड किया था, तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ट्रेंडिंग में आना वो भी ट्विटर पे बहुत बड़ी बात होती है। एंड गाइस यहाँ पे लिखा है Satoshi plus app confirmed Core DAO mainnet is coming soon as airdrop is postpone. So basically आप सभी को तो पता ही है कि एयर ड्रॉप को पोस्टपोन किया गया था क्योंकि वो बेसिक जो रीज़न था वो सारे रीज़न क्रिसमस को लेके था और उसमें कुछ इनकी प्लानिंग्स थी इनके के वाई सीज़ को लेके और इंटरनल कुछ प्रॉब्लम्स थी। मतलब प्रॉब्लम्स इस चक्कर में थी क्योंकि अगर वो एकदम से मैनेट को लॉन्च करते तो उस सिचुएशन में मैक्सिमम पाइनियर्स जो हैं उनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती। तो ये रीज़न देके उन्होंने इस चीज़ को रोका और इन्होंने बोला है कि दो तेईस के अंदर आई मीन जैन के मंथ में आपको इसकी जो मैनेंट की लॉन्चिंग है वो देखने को मिल सकती है। और यहाँ पे एक और चीज़ बोला है, the Satoshi app continues to onboard more projects for its million of members ahead of its airdrop and mainnet launch. तो अभी के टाइम में जो सतोशी है इसकी जो एप्लीकेशन है बहुत सारे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स पे काम कर रही है जो कि मिलियन ऑफ मेंबर्स के लिए बहुत हेल्प करेगा और उसके साथ एयर ड्रॉप और मैनेंट लॉन्च की भी स्पेशली बात कर रहे हैं। तो हम बात करते हैं यहाँ पे जैसे कि airdrop postpone and mainnet on the way. So basically airdrop इन्होंने बोला है कि पोस्टपोन हो चुका था और मैनेंट है वो कंफर्म ये करने वाले हैं। So basically the Satoshi plus app announce to its community that the core mainnet is coming soon and that the Satoshi app is working with plenty of apps to bring them online. January 1st community announcement comes with big excitement for the mainnet. जैसा कि आप सभी को पता है कि यहाँ पे दो चीज़ों पे काम कर रहे हैं, एयर ड्रॉप्स पे और मैनेंट पे। तो एयर ड्रॉप्स के अंदर आपको बेसिकली फ्री के कॉइन्स मिलते हैं जिसमें कि आपको एयर ड्रॉप्स को लेना होता है और उसको बहुत बेनिफिट्स मिलते हैं। जैसे ही मैनेंट लॉन्च होगा उस टाइम पे आपको कॉइन के बिहाफ पे जो वैल्यूएशन है वो मिल जाएगी। और इसमें बेनिफिट ये होता है कि जो लोग न्यू भी हैं, जिन्होंने एज अ कोर के साथ माइनिंग नहीं किया पहले से, उसके बारे में अभी जाना है तो एयर ड्रॉप के बिहाफ पे उनको कॉइन्स मिल जाते हैं और बहुत सारे कॉइन मिलने के बाद आपका जो प्रॉपर वैल्यूएशन है वो देखने को मिलता है। ओके, एंड यहाँ पे लिखा है 1 जनवरी को इस चीज़ को लेके कम्युनिटी में प्रॉपर अनाउंसमेंट हो चुका था और इस चीज़ को लेके मैनेंट को लेके सभी लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। And the team continues to boost spirit with its message. और कंटिन्यूसली टीम जो है इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा काम कर रही है और इस चीज़ को लेके मैसेज भी कर रही है, मतलब आप सभी को मोस्टली अपडेट कर रही है कि अभी हम कहाँ तक पहुँचे हैं, क्या-क्या चीज़ें अभी रिसेंटली परफॉर्म हो रही है कोर डायो के साथ। ठीक है, the vision of Satoshi plus and Core DAO includes onboarding million of users. जैसा कि आपको पता है कोर डायो अभी के टाइम में one of the best as a crypto currency बन चुका है। जैसे अभी हम बात करें 4 से 5 महीने के अंदर ही इसने अपने एज अ ट्विटर पे 1.4 मिलियन से ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग क्रिएट कर चुका है। और having more projects will diversify the mining projects ecosystem. और बहुत सारे अलग-अलग प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा है जो कि माइनिंग प्रोजेक्ट्स हैं और हमारे इकोसिस्टम और फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। Improving the overall community decentralisation, तो इसी के बिहाफ पे सारी चीज़ों पे काम कर रहा है, जैसे कि डिसेंट्रलाइजेशन पे काम कर रहा है। और उसके साथ यहाँ बताया जा रहा है 1 जनवरी 2023 को Satoshi plus community also recently delayed the upcoming airdrop launch date due to Christmas holiday. जैसा कि आप सभी को मैंने बताया कि क्रिसमस हॉलीडे के रीज़न देके इन्होंने कुछ चीज़ों को जो कि एयर ड्रॉप आने वाला था उस चीज़ की लॉन्चिंग को रोका और उसको आगे पोस्टपोन कर दिया। More than one million users are confirm to be waiting for their air drop test. तो एक मिलियन से ज़्यादा, मतलब दस लाख से ज़्यादा लोगों ने इस चीज़ को लेके, एयर ड्रॉप को लेके बोला कि ठीक है हम वेट कर लेंगे, क्योंकि सबको भरोसा है कोर आयो पे। और कोर आयो जो है अब भी के टाइम में कम टाइम के अंदर इतने ज़्यादा ग्रोथ कर रहा है। और जैसे आपको पता है पाई नेटवर्क अलग अलग एक्सचेंजेस पर आके बहुत तेज़ी से धमाल मचा चुका है। और सिंपली बात की जाए तो कोर भी उसी की तरह ही है। और कोर जो है मतलब कहीं ना कहीं चार महीने के अंदर इसने एक रिकॉर्ड बनाया है जो कि पाई से ज़्यादा एज अ फ़ैन फॉलोइंग ले गया है कम टाइम ड्यूरेशन में, ठीक है। और उसके साथ साथ बात की जाए अभी ओवरऑल एट मिलियन एक्सेप्टेड हैं कि इसका जो पार्टिसिपेशन में लगे हुए हैं लोग कि हाँ इसकी जो लॉन्चिंग है वो कराई जाए, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को लेके बात की गई है। सो बेसिकली यहाँ पे मैं बताऊँ कि अभी हुआ क्या, the recent air drop message indicates the air drop was postpone to January first, but as of January two there is no further update. So एक जनवरी और दो जनवरी के बाद कोई फर्दर अपडेट नहीं आया इसके एयर ड्रॉप्स को लेके। और the air drops will be a key stress test for core mainnet system and could lead to be a passive income source for more than eight million participation. So basically जो एयर ड्रॉप होने वाला है, जो इसके अंदर चीज़ें वो लाने वाले हैं, वो पैसिव इनकम पे काम करेगा। मतलब कि आपको वहाँ पे वर्क करने की ज़रूरत नहीं होगी ज़्यादा, और एक टाइम आप वर्क करोगे और इनडायरेक्टली मतलब आपको कुछ नहीं करना है, आपके पास इनकम ऑटोमेटिकली जनरेट होती रहेगी। और इस चीज़ को लेके एट मिलियन लोगों ने इस चीज़ के पार्टिसिपेशन में एग्री किया है, हाँ बोला है, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़, जो लोग नए हैं कोर आयो क्या है उसको बता दूं तो कोर आयो एक ऑफिशियल सेंट्रलाइजेशन है, डिसेंट्रलाइजेशन क्रिप्टो करेंसी पे काम करता है, जो कि सतोशी प्लस इकोसिस्टम है। और ये रिप्रेजेंट करता है अपॉर्चुनिटीज़ को जो कि माइनर्स होते हैं, जो कि रिवेन्यू और पावर ऑफ चेन इन सभी चीज़ों के साथ खेलना चाहते हैं। खेलने का मतलब ये है जिनको पता है कि ब्लॉकचेन्स क्या है, एन एफ टीज़ क्या है और क्रिप्टो करेंसीज़ क्या है, तो ये सारी चीज़ें जो है फ्यूचर में काम करने वाली है। और इन सभी चीज़ों के चक्कर में फ्यूचर बहुत आगे जाएगा। वेब थ्री हो गया, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को लेके कोर काम करता है और कोर का जो फ्यूचर है बहुत ही ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक होने वाला है क्रिप्टो करेंसी की फील्ड के अंदर। ओके, एंड चलते हैं गाइस नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे अपडेट आया था एक मैनेंट को लेके कि after the mainnet goes online, core and other assets on the chain can only be operated through wallets. It is recommended that miners familiarise themselves with wallet operation on the testnet to prevent the risk of asset loss due to improper operation on the mainnet. तो यहाँ पे मैनेंट को लेके बताया जा रहा है, जैसे ही मैनेंट को ऑनलाइन किया जाएगा, मतलब लाइव किया जाएगा, उस टाइम पे जितनी भी आपकी एसेट्स होंगी, जितनी भी आपका सारा चीज़ होगा, वो आपके वॉलेट से परफॉर्म किया जाएगा। मतलब आप अपने वॉलेट के थ्रू सारी चीज़ें करोगे। और रिकमेंड कर रहे हैं कि जितने भी एज अ वॉलेट के ऑपरेशंस होंगे, जितने भी टेस्ट नेट होगा, उसके लिए रिस्क और लॉस को आपको देख के चलना पड़ेगा और रिस्क और लॉस को ही मद्देनज़र रखते हुए इन सब चीज़ों को लेके ये चीज़ें बताई जा रही हैं, जो कि मेननेट के लॉन्चिंग से पहले आपको पता भी होनी चाहिए कि किस तरीके से सारी चीज़ें यहाँ पे की जाएगी। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ बताया जा रहा है, core chain explorer will be help you view to core blockchain data is latest block, latest transaction, market cap, core price, let's keep on building. तो यहाँ पे कोर ब्लॉकचेन जो होगी और कोर जो बेसिकली एक्सप्लोरर होगा उसके अंदर आपको सारी चीज़ें मिलेंगी कि बेसिकली इसका प्राइस कैसे बढ़ रहा है, मार्केट कैसे चल रहा है, ट्रांजैक्शंस कैसे हो रही है। तो इस टाइप का कुछ आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा जिसमें कि लेटेस्ट ब्लॉकचेन यहाँ पे लिखी है, एक्टिव वैलिडेटर लिखे पड़े हैं और टी कोड प्राइस कितना है अभी तो अवेलेबल नहीं है क्योंकि अभी ये लॉन्च नहीं हुआ। तो इस टाइप का कुछ आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा और टेस्ट नेट ऐसे करके कुछ स्क्रीन पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस टाइप की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी और यहाँ पे साफ-साफ लिखा है core launch its testnet price is never gone below six hundred. तो यहाँ पे कुछ प्राइजेस लिखे हैं कि छः सौ डॉलर से ऊपर ही रहने वाला है प्राइस। और बात की जाए तो कोर का प्राइस भी बहुत ज़्यादा हाई होने वाला है, मतलब आप सभी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। सो गाइस आज की वीडियो के अंदर यही था। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए तो गाइस लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आपके लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और बेहतरीन कंटेंट देने के लिए। अगर आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में। एंड गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।